खबर रोताज जिला के नासिगंज प्रखंड से है जहां पोकराहा पंचाट के पोकराहा गाउं में स्थित उच्च माधमिक विद्याले पोकराहा में मैटर की परिच्छा फाउम भरने में बिहार बोर्ड द्वारा निर्धारिच सोल्क से अधिक सोल्क वसूली करने वं अभिभावक को वज्यन प्रतिनिदियों ने आक्रोशित होकर स्कूल गेट के बाहर बिरोत प्रदशन किया इस तोरान लोगों ने अवैद वशूली बंद करो प्रधान अध्यापक पर कारवाई करो प्रधान अध्यापक अपनी मनमानी बंद करो एचेम का ट्रांसपर करो किनारे भी लगाए गरामीन व चात चातराओं व जन प्रतिनेद्यों ने भिरोद करते वे कहा कि बिहार विद्याले परिच्छा समीति द्वारा समान वर्ग के 660 रुपायों से नौसो ऐसी रुपया व एसी स्टी व ए वी सी के 660 रुपायों से आर्ट युपायों लेना है ज कोई रशीद भी नहीं भी जारी जिसकी सिकायत करने पर प्रधान अद्यापक के दोरा केस करने की बात कहकर दराया धंगाय जा रहा है पुछने पर टाल मक्रोल कर रहे हैं और किसी से सिकायत नहीं करने की धंकी भी चात्रों को दे रहे हैं स्कूलों में सिक्छा का इस्तर नि कि आउनलाइन के खर्च के रूप में अधिक राशी ली जाती है अगर ग्रामीनों वचात्र चात्राओं को इस पर आपती है तो उनकी राशी लोड़ा दी जाएगी रसी छपने के लिए दिया गया है छप कराने पर सभी बच्चों को रशीद उपलब्न कर दी जाएगी बिय अगर ग्रामीनों वच्च बिद्याल है मैं माननिये शिरिक प्रधाना अध्याप स्रीक कामेश्वर परशाद द्वारा दिहार सरकार द्वारा है धारित सिक्षा सुल्क परिक्षा सुल्क 980 रुपईया के जगह 1080 रुपईया लिया जा रहा है जो कि जेनरल कोटी का है जेनरल का है और एससी एस्टी का 965 रुपईया है वहां पे भी 1080 ही लिया जा रहा है जब परधाना ध्यापक से कुछ अभी भावगण इसके बारे में पुछने गये उनके द्वारा कोई संतूर्ष जनक जबाब नहीं दिया गया है और तो और हमारे वार्ड नमबर एक में ये विद्याल अस्थाफित है इसके अध्यक्ष माननिये स्रीमती मीना देवी जी है जब उन्होंने ये पूछा तो अपने आपको एस्टी एस्टी एक्ट में हसाने का धौस देते हैं कोई भी यहां पे गर्जियन आये तो उनके साथ उनका दूर्ब्योहर अनवरत जारी है और ये लाग यहां पे गाड की बहाली में भी कुछ दिन पहले यहां पे धांदली हुई थी यहां पोखराहा पंचायत में नव होकर कि सिकरिया पंचायत के इन्होंने एक गाड का बहाली किया था पैसा का लेंदेन करके जब बिरोध किया गया तो इन्होंने वो कैंसिल करके यहां के ग रंजीत प्रशाद का बहाली हुआ तो ये लगभग अनवरत लगभग 15 सालों से 16 सालों से अनवरत चली आ रही है और हर बारी यही होता है कि यहां पर बीयों सहाब आएंगे कुछ ले देकर मामला सांत ये करा देंगे मेरा नाम प्रशांद कुमार सिंग्ग हुआ हाँ हमारे पंचायत के लोगों का सिकायथ है पोखराहा मध्य विद्याले पोखराहा में परधाना ध्यापक के द्वारा बच्चों से फीस से एक सो रुपई है जादा लिया जाना है इसकी सिकायथ मुझे मिली इसको सुनकर हमने यहां पर विद्याले परिशन पर गेट humor पहुँंचे है यहां तमाम लोगों का बिरोध है लोगों में काफी अक्रोष है कि परधाना ध्यापक हमारे बचों से एक सो रुपईया प्रती बच्चे ज्यादा फीच से ले दे इसके बिरोध में हम लोगों ने परदर्शन किया है मैं समझता हूं कि प्रधाना ध्यापक को पुना इस तरह का भोसना इस तरह की गलत काम पुना वापस लेना चाहिए यहां की जनता कि अधिया परदर्शन के खिलाफ काफी आक्रोशित हैं जिसे इन्हें पुना यहां से ट्रांसपर करने की मांग कर रही है मैं समयता हूं कि प्रधाना ध्यापक आकर अपनी सफाई दे जनता से माफी मांगे तो शाइद इनका कोई निराकरन हो सके हैं क्या नम है का मेरा नाम क फिलहाल हम लोग SDM साहब से मुलकात करने वाले हैं और जनता दरबार में अपने जिला धीकाडी जो धर्मेंदर कुमार परदान हैं उनसे हम लोग उनको अवगत कराएंगे हम लोगों को यहीं सीकाइट मिला था कि जो हमारा उंचमाधिमिक विद्याले पोकरा है यहां के बच्चों का सीखाइट था और जो यहां के हैं ग्रामिड उनको उनका मतलब पुचना था जो यहां के सिक्छक हैं बिहार बोड़द्वारा निरधारी तरासी से अधिक जाकर के कुछ ना बोने के और बच्चुक से तरह तरह के अलग-अलग थिस का मैंग करके उनसे अलग अधिक रासी वसुली किया जाता है जासली का परिछ्चा फर्म भरने के लिए सरकार दोरा निधाई सुलक नौसौ अशी रुपया है और यहां का हेड मार्टर हम लोग से एक हजार का सी रुपया की मांगती है जब हम लोग इंसे रसीद माँगे तो वो हम लोग को नहीं दे रहे हैं और का रहे हैं कि अभी रसीद नहीं आया है और हम लोग को डराध हम का रहे हैं कि और मेडिया वाले आएंगे तो का देना कि पीछे का पैसा हम लोग को बाकी था मेरा नाम हर्यों कुमार कीश क्लाज में पढ़ते हो पैनथ और इसकूल के नम है पूछ माध्यों के विद्हाले पुखब रहा लेकिन हेड्मास्टर से ने हम लोग उसे एक हजार एसी रुपे लिया और जök हमने कहा थे उनुने कहा था कि यह एक हजार असी रूपे लग रहा है जब हमें कहा कि इतना नहीं अचर्ण लघर हुए है झाल झाल